हेलो दोस्तो आपके नन्ने मुन्ने बच्चों की खातिर दोस्तो लेकर आए हैं आज बहुत अच्छा डॉंस्टल बेबी ड्रॉप्स जिसको आज बताने वाला हूँ आपको इसके फुल जानकरी वो भी दोस्तो इसकी डोस और इसके साइड एफेक्ट के साथ तो दोस्तो बन का इसके पिए और दोस्तो इससे रिलेटेट जो भी बीमारी पचाई अपने नन्ने मुन्नों को इस बीमारी से दूर रखेगा और समझते हैं इसकी फुल डेटेल क्या है चलिए दोस्तो चैनल को सबस्क्राइब कर लीजी क्योंकि इन फ्यूचर मिलने वाले सारे वीडियो आपके लिए उप्योगी हो सकते हैं दोस्तों और दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ सब्वाल आइकन प्रेस भी कर लेना जैसे कि फार्मेसी स्टेडी मेटेरियल और मेडिसिन से रिलेटिड कोई भी वीडियो आपको मिल सके और दोस्तों अगर वीडियो पसंद आए तो इसको लाश्ट में लाइक और शेयर भी कर देना चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं डॉमिप्रेडिन सस्पेंसन डॉम्स्टल ये बेबी डॉप्स है दोस्तों लॉमस्टल बेबी ऊरल डॉप्स की सला दी गई गई है दोस्तों यह दोस्तों किस-किस बीमारी के लिए बच्चों के लिए काम में आता है जैसे बच्चों को अपच्छ की सिकायत हो जाती है मिचली आना और उल्टी की सिकायत होती है अगर बच्चों को बॉमेटिंग होती है तो आप इस डॉप का इस्तिमाल कर सकते हैं जो कि काफी हद तक ये बच्चों के लिए फाइदे मन्द होता है और इसका रिजल्ट काफी अच्छा है तो आप इसको इसको देने के बाद बच्चों को इसकी डोस देने के बाद उनको इस तरह की बीमारी उसे दूर रख सकते हैं तब ही आपके नन्ने मन्ने हस्ते खेलते रहेंगे दोस्तो जानते हैं डॉंस्टल ओरल डॉप के क्या क्या लाव है इसके तो दोस्तो इसको डॉमस्टल बेबी औरल डॉप को अगर बच्चे के सरीद में बीमारी करने वाली भीमारी महसूस करने वाली कैमिकल की केरिया को ब्लॉक करता है और यह ओपरिसन के बाद बड़े लोगों में बैस को में मिचली और उल्टी को रोकने में भी असरदार है डोज इत बात पर निर्वर करती है कि आप इसे किस के लिए ले रहे हैं लेकिन इस दवा को हमेशा वैसे ही लें जैसे बताए गए और दोस्तों इसकी डोज आपकी कंडिशन और दवा के प्रतिय आपके responsible निर्वर करेगी आपको दवा लेना तब तक जारी रखना चाहिए जब तक आपका डॉक्टर आपसे उसे रोकने के लिए नाक आए मतलब आप डॉक्टर की सलानुसारिस का यूज करें डॉक्टर को आपके दुआरा ली जाने वाली अन्य सभी दवाओं के बारे में बता दें क्योंकि इन से जो मतलब आप अपने बच्चे को किसी और दवा का इस्तिमाल करा रहे हैं आप उससे डॉक्टर से कुछ नहीं चिपाना है आपको बता देना है कि इससे अलग भी आप बच्चे को कौनसी दवाई दे रहे हैं क्योंकि इन में से कुछ इस दवा का परवाव उन पर पढ़ सकतَ है मतलब आप जो दवाई दे रहे हैं उन में से इस पर प्रवाव उनका पढ़ सकता है, इसलिए आप डॉक्टर से कुछ न चिपाएं और सब बता दें कि आप कौन सा ब्रॉप या कौन सी टेबलेट अपने बच्चे को दे रहे हैं दोस्तो इसकी डोज की बात कर ली हमने इसके और ये किस बीमारी में काम में आता है, उसकी बात कर ली चलिए दोस्तो जानते हैं इसके क्या साइड एफेक्ट हो सकते हैं इस दवा से होने वाले अधिकान साइड एफेक्ट में डॉक्टर की सला लेने की जरूद है आपको अब डॉक्टर से सला ले सकते हैं और नियमेत रूप से दबा का सेवन करने से साइड एफेक्ट अपनी आप समापत हो जाएगा मतलब इस दबा से होने वाले अधिकान साइड एफेक्ट में डॉक्टर की सला लेने की जरूरत नहीं पड़ती है और नियमित रूप से दबा का सेवन करने से side effect अपने आप समाप्त हो जाते हैं अगर आप side effect बने रहते हैं या लक्षा बिगणने लगते हैं तो आप डॉक्टर से सला अवच्छे लें side effect दोस्तों इसके क्या क्यास हो सकते हैं सर में दरद हो सकता है मुह से सूकफन हो जाएगा पेट में दरद हो जाएगा और डाइरिया मतलब दस्त होने लगते हैं तो ये इसके side effect हो सकते हैं चलिए दोस्तों बात कर लेते हैं इसकी manufacturing और बाकी की जहनकारी की मैंने इसके आपको use और side effect बता दिया है उमें कि दोस्तों आप वीडियो अच्छा लगा होगा आप वीडियो अनंद ले रहे होंगे और समझ रहे होंगे full detail इसकी तो दोस्तों इस पे ये कुछ बना हुआ है यहां dose का dose 0.3 mg per kg per dose तो दोस्तों इसमें age दी हुई years में average weight दिया हुआ है किलोग्राम में और dose दी हुई है ml में चलिए दोस्तों जानते हैं इसका full detail क्या है जैसे कि आप देख रहे हैं अगर 17 kg तक का ये आपका बेबी है तो इसको ये आप 5 ml दे सकते हैं और यहां देख रहे हैं आप 14 kg का है तो 4 ml दे सकते हैं और 10 kg का है तो 3 ml 7 kg का है तो 2 ml तक दे सकते हैं तो दोस्तों नीचे अगर इसके table जो बना हुआ है dose का उसमें बात करते हैं तो 1 से 2 year तक का बच्चा जो आपका है अगर तो उसको 10 से लेके 12 तक average weight उसका 10 से 12 kg है और 1 से लेके 2 साल का है तो उसको आप 3 से लेकर के 3.5 ml तक दे सकते हैं और अगर 2 से लेकर 3 बरस का बच्चा है तो उसको 12 से लेकर के 14 और अगर उसका body weight 12 से 14 kg है तो आप उसको 3.5 से 4 ml तक इस दबाई का डोस दे सकते हैं मतलब उसकी खुराक दे सकते हैं और अगर बच्चा तीन से लेकर के चार साल का है उमर में तो और उसका वाड़ी बेट उसके बजन जो है उसके सरीर का 14 से 18 किलोग्राम है तो आप उसको इस दवाई की मात्रा चार से लेकर के साड़े 5 एमिल तक दे सकते हैं और दोस्तो टेबिल का लाश्ट वाला जो हमारा कॉलर में उसमें आप देख रहे हैं कि बच्चे की उमर अगर 4 से लेकर 5 साल है और उसका वाड़ी बेट 18 से 20 किलोग्राम दिया है तो आप उसको 5.5 से लेकर के 6 एमिल तक इस दवाई का यूज करा सकते हैं तो दोस्तो ये थी कुछ डोस की जनकरी इन इच केस 3 to 4 टाइमस एड़े अगर किसी केस में 3 से 4 बार दिन में किस केस में कोई अगर ऐसी सिच्वेशन आती है तो आप इसको 3 से 4 बार दिन में इस्तिमाल कर सकते हैं और as directed by the physician और अपने डॉक्टर के सुजाओ के द्वारा तो दोस्तो ये बात होगा इसकी दोस की चली दोस्तो बात करते हैं इसकी manufacturing और MRP बगएरा की तो दोस्तो आप देख रहे हैं इसमें manufacturing date फरवरी 2021 का ये manufactured है और expired date इसकी जनवरी 2023 तक चलेगा ये जनवरी में जाकर expire हो जाएगा 2023 में और दोस्तो अबर बात की जाए इसकी MRP की तो 35 रुपे 90 पैसे की MRP लिखी हुए है दोस्तो मगर इसको market से कितने रुपे में मैंने 31 रुपीज में इसको मतलब 30 रुपीज में मैंने इसको दिये थे medical वाले को तो इसको मैंने 30 रुपीज में purchase किया है और दोस्तो इसका कुछ instruction लिखा हुआ है store at a temperature not exceeding 330 degree celsius protected from light and moisture तो दोस्तो उमीद आज का ये डॉमस्टल का ये वीडियो अपने नन्ने मुन्ने बच्चों के लिए आपको पसंद आए हो दोस्तो अगर वीडियो पसंद आए तो इसको like और share कर दिजे और दोस्तो बने रहे हैं इनके pharmacy knowledge के साथ इसी तरह की अगली वीडियो में आपसे मिलती मुलाकात होगी हमारी अगली वीडियो में इसी तरह के interesting medicine या interesting pharmacy study material के साथ तब तक की लोस्तो बिदा लेते हैं आपसे जैहिंद धन्यवाद